नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका STUDY with SAGAR YouTube channel पे। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में do डायर जीरो फुल के एमसीक्यू प्रश्न देख रहे थे। तो पिछले वीडियो में हमने दोस्तों टोटल इस बुक से आपके 25 प्रश्नों को हमने देखे थे और उससे भी पहले वीडियो हमने दोस्तों do डायर जीरो फुल में क्या क्या शामिल किए गए हैं, कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, उन सारे वीडियो को देखे थे, उन सारे डिटेल को हम देखे थे एक एक करके। दूसरे वीडियो में हमने कुछ 25 एमसीक्यू किए थे और आज के इस वीडियो में हम दोस्तों कुछ 30 से 40 एमसीक्यू इस बुक से करने वाले हैं, जो आपको उत्पाद सिपाही, झारखंड उत्पाद सिपाही के khortha के एग्ज़ाम में दोस्तों प्रिपरेशन में आपको काफ़ी मदद मिलेगा। तो दोस्तों इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल से जुड़े रहें, अपने दोस्तों को भी इस वीडियो के बारे में बताएं। तो चलिए दोस्तों हम अगले कंटिन्यू करते हैं इस सीरीज़ को। तो 25 प्रश्न को हमने पिछले वीडियो में कवर कर लिया था, तो आज के इस वीडियो में हम 26वें प्रश्न से शुरू करने वाले हैं। तो जो 26वां प्रश्न है दोस्तों आपके सामने है कि राम नारायण सिंह जीवनी के लिखवैया लागत। आपको बताना है कि जो राम नारायण सिंह का जो जीवनी है ये किनके द्वारा लिखा गया है। तो जयवीर साहू, पारसनाथ महतो, शांति भारत या विनोद कुमार। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जयवीर साहू के द्वारा राम नारायण जी के जीवनी को लिखा गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न हमारा, पारसनाथ महतो कर जीवनी लिखवैया कौन लागे, यानी कि बताना है कि पारसनाथ महतो के जीवनी किनके द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, शेख भिखारी। शेख भिखारी के द्वारा दोस्तों ये पारसनाथ महतो का जीवनी लिखा गया है। अगला प्रश्न आपका डॉक्टर सॉरी राम नारायण सिंह कहाँ, जो कहाँ के रहवैया लागत। आपको बताना है कि जो राम नारायण सिंह कहाँ के रहने वाले थे, दिल्ली के, देवघर के, हजारीबाग के या बोकारो के। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हजारीबाग के। राम नारायण सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो ये हजारीबाग के रहने वाले थे। अगले प्रश्न के चलते हैं दोस्तों। हमारा अगला प्रश्न है कि khortha के देशवाली रूप कहाँ बोलल जाए है। आपको बताना है दोस्तों, ये ग्रामर का जो पोर्शन दे दिया गया है दोस्तों कि khortha का जो देशवाली रूप है, एक प्रकार का khortha का ही भाषा का ही रूप है देशवाली दोस्तों, ये कहाँ पे बोला जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर आपको ध्यान में रखना है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, पतरातू से पश्चिम पलामू लातेहार, ये वाले रीजन में दोस्तों khortha का जो देशवाली रूप है ये यहाँ पे बोला जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों एमसीक्यू प्रश्न है आपका, छोटा नागपुर के शेर केर उपाधि ककरा देल गेल है। आपको बताना है दोस्तों छोटा नागपुर का शेर का उपाधि किसको दिया गया है, बिरसा मुंडा को, शेख भिखारी को, रामनारायण सिंह को या कामाख्या नारायण सिंह को। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, रामनारायण सिंह को छोटा नागपुर के शेर के नाम से भी जाना जाता है। इकतीसवां प्रश्न है, शेख भिखारी कहाँ कर रहवैया लागे। आपको बताना है जो शेख भिखारी है कहाँ कर रहने वाले थे, खुदिया लोटवा और मांझी के, उली हाथू के, खटंगा के या अड़की के। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, खुदिया लोटवा, ये कहाँ पे है? तो ओरमांझी नामक जगह पे ये है जगह दोस्तों। तो ये शेख भिखारी कहाँ के रहने वाले थे? तो ये ओरमांझी के रहने वाले थे।
बत्तीसवां प्रश्न है दोस्तों, शेख भिखारी कौन राजा के देवान हल है? आपको बताना है कि शेख भिखारी कौन से राजा के साथ में रहते थे। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, टिकैत उमराव सिंह। आप सोच रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि do die zero full में ये सारे तो डिटेल नहीं दिए गए थे। तो दोस्तों शेख भिखारी का डिटेल तो दिया गया था ना, तो शेख भिखारी से रिलेटेड भी प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। तैंतीसवां प्रश्न आपको आंसर बताना है दोस्तों कि शेख भिखारी का जो कहिया शहीद भेल है उनको कब फांसी दिया गया था दोस्तों। तो आपके ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, आठ जनवरी अठारह सौ अंठावन को। चौंतीसवां प्रश्न है, शेख भिखारी के संगे आर ककरा फांसी देल गेल है? आपको बताना है जो शेख भिखारी के संग में और किनको फांसी दिया गया था, उधम सिंह को, राजगुरु को, टिकैत उमराव सिंह को या बिरसा मुंडा को। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है राजा टिकैत उमराव को शेख भिखारी के संग में फांसी दिया गया था। टिकैत उमराव सिंह को कहाँ पे, कहाँ के रहवैया है? आपको बताना है कि जो टिकैत उमराव सिंह कहाँ के रहने वाले थे। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं दोस्तों। इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर ए, खटंगा और मांझी। ये भी कहाँ के रहने वाले थे? तो और मांझी के ही रहने वाले थे। अगला प्रश्न है, दामोदर पारसनाथ डहर जात्रा ये केकर लिखल है? परितोष कुमार प्रजापति, प्रदीप कुमार दीपक, बंसीलाल बंसी या दिनेश दिनमणि। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, दामोदर पारसनाथ डहर जात्रा जो है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो बंसीलाल बंसी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, दामोदर पारसनाथ डहर जात्रा कहिया करल गेल हलै? जो ये यात्रा है ये किन कब किया गया था, आपको डेट बताना है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ये आपका जनवरी उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा में एकर मध्य कौन कौन शामिल है? आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से कौन कौन इस डहर यात्रा में शामिल थे। शिवनाथ परमाणिक, बंसीलाल बंसी, दिनेश दिनमणि या सब है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सब है। ये तीनों के तीनों दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा में शामिल थे। अगला ऑप्शन है आपका, अगला प्रश्न है दोस्तों, एकर में पारसनाथ डहर यात्रा में के शामिल नहीं हले? आपको बताना है कि इन चारों में से कौन शामिल नहीं थे। उमाकांत रजक, शांति भारत, मोहनलाल गोराई या विनोद कुमार। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन में डी, विनोद कुमार। विनोद कुमार जो दोस्तों ये आपका पारसनाथ डहर यात्रा में शामिल नहीं थे और बाकी ये तीनों शामिल थे। चालीसवां प्रश्न है, खोरठा भाषक समाज के जगवे ले कौन इतिहास पदयात्रा करल गेल हले? आपको बताना है जो खोरठा भाषी समाज को जगाने के लिए कौन सा पद यात्रा करल गेल हले? खोरठा जागरण यात्रा, झारखंड जगाओ यात्रा, दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा या डांडी यात्रा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा ये किया गया था। ये किस लिए किया गया था? तो खोरठा भाषी समाज के लोगों को जगाने के लिए यह डहर यात्रा किया गया था। ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है।
इकतालीसवां प्रश्न दोस्तों, दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा कहाँ से शुरू हुआ था? आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर बी, रामडीह मोड़ बोकारो से इस यात्रा को शुरू किया गया था। बयालीसवां प्रश्न है, दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा के कौन विधायक करल हले? आपको बताना है ये डहर यात्रा जो है दामोदर पारसनाथ डहर यात्रा के में लोगों को किसके द्वारा विदा किया गया था? तो समरेश सिंह, योगेश्वर महतो बहुल, अकलू राम महतो, ए के झा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों option number C, Aklu Ram Mahato के द्वारा। अगला जो तैंतालीसवां प्रश्न है दोस्तों कि हरियरे हरियर किनके द्वारा रचना किया गया है? भुवनेश्वर साहू, वासुदेव महतो, गीता वर्मा या गजाधर महतो प्रभाकर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों option number D, Gajadhar Mahato Prabhakar के द्वारा इस हरियरे हरियर को रचना किया गया है। आपको बताना कि हरियरे हरियर कैसन रचना लागे, यह एक प्रकार का कहानी है या फिर निबंध है या स्मरण है या नाटक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, कहानी है। हरियरे हरियर क्या है? एक प्रकार का कहानी है। पैंतालीसवां प्रश्न है दोस्तों कि आपका जो मुड़फुचका है ये कैसन रचना लागे, कहानी है, लोक कथा है, सॉरी लघु कथा है या निबंध है या कविता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यह एक प्रकार का लघु कथा है। छियालीसवां प्रश्न है, मुड़फुचका लघु कथा के लिखल है, आपको बताना ये किनके द्वारा लिखा गया है। तो B N Ohdar, P C Das, Giridhari Goswami या प्रदीप कुमार दीपक के द्वारा लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, गिरधारी गोस्वामी के द्वारा इस लघु कथा को लिखा गया है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि अधिकतर जो प्रश्न और एमसीक्यू बनाए गए हैं ये उनके रचनाकार और ये किस प्रकार की रचना है उसी से अधिकतर प्रश्न बन सकते हैं और उसी तरह के प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलेंगे दोस्तों। सैंतालीसवां प्रश्न है आपका, do dare जिरहुल फूल किताबें में कई गो गद्य रचना था। हमने देखा था दोस्तों कि टोटल कितने गद्य भाग में शामिल किए गए थे, कितने रचना शामिल किए गए थे, तो टोटल पंद्रह रचना शामिल किए गए थे। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। अड़तालीसवां प्रश्न है हमारा, do dare जिरहुल फूल में एगो चिट्ठी जो रचना था दोस्तों, एगो चिट्ठी ये किनके द्वारा लिखा गया था? ए के झा के द्वारा, श्रीनिवास पानूरी जी के द्वारा, बंसीलाल बंसी या परितेश कुमार प्रजापति के द्वारा। तो दोस्तों ये इस प्रश्न को मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, इसको आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर ही बताएं दोस्तों कि इस जो ये एगो चिट्ठी है do dare जिरहुल फूल में ये किनके द्वारा लिखा गया था। अगर आपने हमारा पहला वीडियो देखा होगा दोस्तों तो इस प्रश्न को आप झट से उत्तर दे सकते हैं। उनचासवां प्रश्न है, do dare जिरहुल फूल में एगो चिट्ठी के आर ककरा लिखल है। कि जो do dare जिरहुल फूल है ये जो चिट्ठी लिखा गया था सो किसको लिखा गया था? तो उनचालीसवां का ऑप्शन है दोस्तों आपके सामने और इस प्रश्न का सही उत्तर है option number C, A K Jha, Paritosh Kumar Prajapati के द्वारा लिखा गया था।
अगला प्रश्न है दोस्तों आपका, दू डायर जिरहुल फूल किताबें में कै गो पत्र साहित्य छपल गया है। आपको बताना कि इस बुक में आपका जो कितने सारे जो पत्र साहित्य है ये कित, कितने को शामिल किया गया है, एक थे या दो है या तीन है या चार है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों एक, एक ही पत्र साहित्य को इसमें शामिल किया गया है। इक्यानवा प्रश्न है दोस्तों आपके सामने कि एकर में कौन कौन दू डायर जिरहुल फूल के संपादक मंडल के सदस्य लागे। आपको ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन से हैं जो संपादक मंडल में शामिल किए गए थे। ऑप्शन है आपके doctor B N Ohdar, Gajadhar Mahato Prabhakar, सभे या विनोद कुमार। तो इस प्रश्न का सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सभे। इन विनोद कुमार, बी एन ओहदार, गजाधर महतो प्रभाकर ये तीनों दोस्तों संपादक मंडल के सदस्य में शामिल थे। बावनवा प्रश्न है दोस्तों कि दू डायर जिरहुल फूल किताबें में शिवनाथ परमाणिक कौन कविता लिखल है। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा कविता को दू डायर जिरहुल फूल में जो कि कविता दिया गया है शिवनाथ परमाणु के द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों आपका बी, बावां हाथ। जो बावां हाथ कविता ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो शिवनाथ परमाणिक जी के द्वारा लिखा गया है। तिरपनवा प्रश्न है दोस्तों, बावां हाथ कविता के लिखल कौन है? तो शिवनाथ परमाणिक जी के द्वारा यह कविता लिखा गया है। चौवनवा प्रश्न आपका, कौन टा बेस जुग कविता कवि कवि लागे। आपको बताना कौन टा बेस जुग की जो कविता है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये option number B A K Jha, A K Jha के द्वारा यह कविता को लिखा गया है। अगला प्रश्न आपका ढीठ, ढीठ जो कविता है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सुकुमार, सुकुमार जी के द्वारा यह कविता को लिखा गया है। छप्पनवा प्रश्न दोस्तों, ए मानुष कविता कवि लागे। आपको बताना जो ए मानुष जो कविता है इसके कवि कौन थे? तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों, दिनेश दिनमणि के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, कक्कर आंखें पानी कविता के लिखल कौन है? आपको बताना कक्कर आंखें पानी किनके द्वारा लिखा गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी श्रीनिवास पानुरी जी के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, जाड़, जाड़ कविता में कवि को लागा। आपको जो जाड़ नामक कविता है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर है डॉक्टर बी एन ओहदार जी के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। उनसाठवां प्रश्न है दोस्तों कि स्वागत, स्वागत नामक जो कविता है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो दोस्तों इस कविता को आपका डॉक्टर ए के झा जी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वागत कविता में कवि ककरा स्वागत करल गेल है? आपको दो बताना है कि जो स्वागत कविता है जिनके लेखक कौन है? ए के झा। इस कविता में स्वागत किनको किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, विज्ञानी विचार के, जो वैज्ञानिक रूपी विचार है दोस्तों उनका स्वागत किया गया है इस कविता में। इकसठवां प्रश्न है दोस्तों, परितेश कुमार प्रजापति के द्वारा कौन सा कविता लिखा गया है? ऑप्शन आपके चारों चारों ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कि परितेश कुमार प्रजापति के द्वारा कौन सा कविता को लिखा गया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, के का हौ तोरा अबला, ये आपका परितेश कुमार प्रजापति के द्वारा इस कविता को लिखा गया है।
बासठवां प्रश्न है दोस्तों कि नारी के महात्म दिए वाला कविता कौन लगे? आपको जो नारी को महत्व देने वाला कौन सा कविता है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं दोस्तों। इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर डी, के कहो तोरा अबला। ये आपका जो नारी को महत्व देने वाला कविता है और इसके आपके लेखक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखे जरूर बताएं। तिरसठवां प्रश्न है दोस्तों कि हमर माने गुमायर कविता के केकर लिखल है? आपको ऑप्शन आपके सामने है। इस प्रश्न का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन में सी, अकलू राम महतो के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। कविता का नाम है हमर माने गुमायर। अगला प्रश्न है दोस्तों, अकलू राम महतो के मूल नाम मूल रूपे की लागे? आपको बताना है कि अकलू राम महतो मूल रूप से क्या थे? अभिनेता थे, राजनेता थे, व्यापारी थे या गायक थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यह एक मूल रूप से दोस्तों राजनेता थे। अगला प्रश्न है, बिहार विधानसभा में khortha के मान्यता दिए मांग कौन करल है? आपको बताना कि बिहार विधानसभा में khortha के मान्यता देने के लिए कौन मांग किए थे? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, अकलू राम महतो। अकलू राम महतो के द्वारा khortha विधानसभा में khortha को मान्यता देने के लिए ये अपने मांग को उठाए थे। अगला प्रश्न है, khortha भाषा के बीपीएससी पाठ्यक्रम में शामिल करे मांग कौन राजनेता के द्वारा किया गया था? कि khortha भाषा को बीपीएससी के सिलेबस में शामिल करने का मांग किनके द्वारा किया गया था? तो ये भी आपका अकलू राम महतो के द्वारा ही यह मांग को उठाया गया था। अगला प्रश्न है कि छीन लेलक सोनक थारी कविता जो है ये किनके द्वारा लिखा गया है? जयवीर साहू, प्रोफेसर विनोद कुमार, प्रदीप कुमार दीपक या सुकुमार? तो इस प्रश्न के सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, प्रदीप कुमार दीपक के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। कविता का नाम क्या है? छीन लेलक सोनक थारी। अड़सठवां प्रश्न है कि सोराइज नामक जो कविता है जिनके लेखक है जयवीर साहू की कहल है? ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं दोस्तों। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है आपका आज़ाद भारत एक दुर्दशा। अगला प्रश्न आपका, जीवे जोदी सही देश कविता के लिखल कौन है? आपको इस कविता के लिखवैया आपको बताना है कि जीवे जोदी सही देश की कविता को किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये पीसी दास के द्वारा लिखा गया है। इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है दोस्तों कि हम आगे और भी प्रश्न देखने वाले हैं। तो इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि ए मानुष और इंजोरियक बाटा कविता के कवि लागे। आपको बताना है कि ए मानुष और इंजोरियक बाटा जो कविता है ये किनके द्वारा लिखा गया है? तो ये दिनेश दिनमणि के द्वारा इस कविता को लिखा गया है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने तीस से चालीस प्रश्न को कवर कर, कर ली है do die zero full. एक आगे आखिरी पार्ट आने वाला है जिसमें हम बाकी बचे तीस से चालीस प्रश्नों को उसमें कवर कर लेंगे। तो इस तरह के से इस तरीके तरीके से दोस्तों आपके do die zero full में टोटल एक से दस, एक सौ दस या एक सौ बीस प्रश्न आपके एमसीक्यू से हो जाएंगे। इसको एक से दो बार आप देखने पर दोस्तों आपका सारे कंठस्थ हो जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो पहला वीडियो था, जो रचनाकार सारे चैप्टर कौन-कौन से सारे चैप्टर दिए गए हैं do die zero full में, उनको ध्यान में रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि सारे जो प्रश्न पूछे गए हैं ये आपके लिखवैया से ही कि उस कविता को, उस कहानी को, उस निबंध को किनके द्वारा लिखा गया है। ज़्यादातर प्रश्न इसी तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे।
दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे हो रहे हैं दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों का शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।